परिचय हलो दोस्तों, आप कैसे हैं? आम तोर पर हम रोजाना अपने चारों तरफ बहुत सी वस्तुएं देखते हैं, जिन में से कुछ तो चल पाती हैं और कुछ नहीं चल पाती। आप जानते हैं ऐसा क्यूं है? हाई ये इसके पीछे मौजूद कारण जानें। आउ सीखें। सभी जानवर और पेड़ पौधे जिन्दा वस्तुओं के उदाहरण हैं। सजीव वस्तुओं की विशेष्टाएं क्या आपको पता है कि हम सजीव वस्तुओं की पहचान किस तरह कर सकते हैं? देखिए, सभी सजीव वस्तुओं हिलती डुलती हैं। इसका मतलब है कि वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक आ जा सकती हैं। सभी सजीव वस्तुओं में विकास नजराता है। वे जिन्दा रहने तथा अपने विकास के लिए भोजन लेती हैं। इन गुणों के अलावा वे सास भी लेती हैं। वे महसूस कर सकती हैं और अपने आसपास के माहौल के प्रती समवेदनशील होती हैं। उनमें अपनी संतान उत्पन करने की भी योग्यता होती है जिसे प्रजनन कहा जाता है। निर्जीव वस्तुओं दोस्तों, अब निर्जीव वस्थूओं के बारे में जानते हैं निर्जीव वस्थूओं के कुछ उधारण है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि आपके पिता की बाइक भी निर्जीव जीज है ये तभी चल सकती है जब इसमें पेट्रोल होता है सजीव वस्तूओं के विपरीत निर्जीव वस्तूओं का ना तो विकास होता है और ना ही वे प्रजनन करती है सजीव और निर्जीव वस्तूओं के बीच अंतर यहां सजीव और निर्जीव वस्तूओं के बीच अंतर दिखाने वाला एक चार्ट मौजूद है हमने क्या चर्चा की? होती है